मान लीजिए कि आपके पास पानी का एक ग्लास है और आप उसमें एक पत्थर को डालते हैं, तो ऐसा करने पर ग्लास में पानी के स्तर में क्या परिवर्तन होगा? अनुभव के आधार पर आप कह सकते हैं कि ग्लास में पानी का स्तर ऊपर आ जाएगा। यदि आप इस ग्लास में अपने हाथ की उंगलियां भी डुबाते हैं तो पानी का स्तर ऊपर आ जाता है। लेकिन अब मान लीजिए कि हमारे पास एक और ऐसा ही ग्लास है और अब हम इस पानी में थोड़ा नमक मिलाते हैं और इसे चम्मच से चला देते हैं। तो ऐसा करने पर थोड़ी देर में पानी के रंग में थोड़ा परिवर्तन आ सकता है, ये थोड़ा अपारदर्शी दिख सकता है, लेकिन पानी के स्तर में कोई परिवर्तन नहीं होता है। ऐसा क्यों? क्या नमक पदार्थ नहीं है? पत्थर की तरह नमक भी एक ठोस ही है, तो पानी का स्तर क्यों नहीं बढ़ा? इस बात को ठीक से समझने के लिए हमें पानी को थोड़ा पास से देखना होगा। तो जब हम इसे पास से देखते हैं तो हम पानी के अणुओं को देख सकते हैं और इन्हें हम यहाँ इस प्रकार दिखा सकते हैं। तो यहाँ ये पानी के अणु हैं और इन अणुओं के बीच रिक्त स्थान है। तो जब पानी में नमक को घोला जाता है तो ये नमक के जो अणु होते हैं ये पानी के बीच इस रिक्त स्थान को ले लेते हैं, इसलिए पानी का स्तर नहीं बढ़ता है। तो इसके आधार पे हम कह सकते हैं कि पदार्थ के कणों के बीच में रिक्त स्थान होता है। आइए अब हम रोज़मर्रा के जीवन में देखे जाने वाले कुछ अन्य उदाहरणों को देखते हैं। जैसे जब आप अगरबत्ती जलाते हैं तो आपको तुरंत उसकी खुशबू आने लगती है, ऐसा क्यों होता है? ऐसे ही यदि आप पानी में पोटेशियम परमैंगनेट डालते हैं या कोई अन्य रंग डालते हैं तो कैसे उसके कण पानी में गति करने लगते हैं। या एक और उदाहरण के लिए, जब कभी खिड़की या दरवाजे से धूप आपके कमरे में आती है तो आपने उसकी रोशनी में धूल के कणों को नाचते हुए देखा होगा, तो ऐसा क्यों होता है? इन सब उदाहरणों से हमें ये पता चलता है कि पदार्थ के कण निरंतर गति करते रहते हैं। आइए इसको लिख देते हैं। ख़ास तौर पे गैसों या द्रवों में पदार्थों के ये कण किसी भी दिशा में यानी रैंडमली गति करते रहते हैं, कुछ इस तरह से। धूप के कण में धूल के कण इसलिए नाचते हुए प्रतीत होते हैं क्योंकि वे लगातार वायु के कणों से टकरा रहे हैं। तो आप धूल के इन कणों की गति को देखकर ये अनुमान लगा सकते हैं कि वायु के कण किस प्रकार की गति कर रहे हैं। अब चूंकि ये कण निरंतर गति कर रहे हैं, हम कह सकते हैं कि इनमें एक गतिज ऊर्जा है यानी कि काइनेटिक एनर्जी है। अब क्योंकि इनमें काइनेटिक एनर्जी है तो इनका एक विशिष्ट तापमान भी होता है और यदि हम इस तापमान को बढ़ा देते हैं तो ये कण और तेज़ी से गति करने लगते हैं, मतलब उनकी गतिज ऊर्जा बढ़ जाती है।
अब आप अगर किसी ठोस जैसे कि एक पत्थर के बारे में सोचें तो इसके कण उस तरह से गति नहीं करते जैसे तरल पदार्थों यानी द्रव या गैस के कण करते हैं। ठोस के कण अपने ही स्थान पर कंपन करते हैं। यदि हम इसे पास से देखें तो वो कुछ इस तरह का व्यवहार करते हैं कि वे अपने ही स्थान पर कंपन करते हैं और अगर हम तापमान बढ़ा दें तो ये कण और अधिक तेज़ी से कंपन करने लगते हैं। अब हमारे पोटेशियम परमैंगनेट वाले उदाहरण में पोटेशियम परमैंगनेट के कण पानी में क्यों गति करते हैं? वे इसलिए गति करते हैं क्योंकि ये कण पानी के कणों से टकराते हैं, जिससे उन्हें पानी में समान रूप से फैलने में मदद मिलती है और इसी कारण से अगरबत्ती को जलाने पर उसकी खुशबू भी पूरे कमरे में फैल जाती है। यहाँ पर हम एक और चीज़ देख सकते हैं, जब पोटेशियम परमैंगनेट को पानी में मिलाया जाता है, आइए इसे पास से देखते हैं। तो जब पोटेशियम परमैंगनेट को पानी में मिलाया जाता है तो ये हमारे पानी के यानी जल के अणु हैं और जब इसमें पोटेशियम परमैंगनेट को मिलाया जाता है तो पोटेशियम परमैंगनेट के कण जल के अणुओं के बीच में स्थान ले लेते हैं इस तरह से। तो इस उदाहरण में और ऐसे जो अन्य उदाहरण हमने देखे उन सब में पदार्थों के कण आपस में मिल रहे हैं और ऐसा वे दूसरे कणों के बीच के स्थान को लेकर करते हैं। तो दो तरह के पदार्थों के कणों या अणुओं के इस तरह आपस में मिलने को विसरण कहते हैं। इसे इंग्लिश में डिफ्यूजन कहते हैं। तो यहाँ पर ये पदार्थों का विसरण हो रहा है और ये कण निरंतर गति करते रहते हैं। चलिए अब अंत में इस चित्र को देखिए। आपने देखा होगा कि अगर आप किसी सतह पर पानी फेंकते हैं तो पानी कुछ इस तरह इकट्ठा हो जाता है। तो ऐसा क्यों होता है? ऐसा इसलिए होता है क्योंकि पदार्थ के जो कण होते हैं वो एक दूसरे को आकर्षित करते हैं और जिस बल से वह एक दूसरे को आकर्षित करते हैं यानी अट्रैक्ट करते हैं उसे अंतर आणविक बल या इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स कहा जाता है। और यह एक कारण है कि बारिश की बूंद गोलाकार होती है क्योंकि जल के सभी अणु एक दूसरे को अपनी ओर खींच रहे हैं या आकर्षित कर रहे हैं। इसके बारे में आप भौतिकी में पृष्ठ तनाव यानी सरफेस टेंशन विषय के अंतर्गत विस्तार से पढ़ेंगे, किंतु अभी के लिए आप बस इतना याद रखें कि पदार्थ के कण एक दूसरे को आकर्षित करते हैं। इस प्रकार पदार्थ के कणों की तीन मुख्य विशेषताओं को हमने इस वीडियो में समझा और ये विशेषताएं क्या हैं। पहली ये कि पदार्थ के कणों के बीच स्थान होता है, दूसरी ये कि पदार्थ के कण निरंतर गति करते रहते हैं और तीसरी ये कि पदार्थ के कण एक दूसरे को आकर्षित करते हैं।